hello friends, मैं विकास और Vikas Experiment यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज की इस video में मैं आपको एक इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड बनाना सिखाऊंगा। तो मैं इसे बनाने के लिए ये स्विच और ये प्लग ले लेना है और उसके बाद हमें कोई सा भी खाली बॉक्स ले लेना है। तो मैंने खाली बॉक्स ले लिया है और उसके बाद हमें इन प्लग और इस स्विच को इसके अंदर लगा देना है और उसके बाद इसमें इस स्विच और इस प्लग को लगाने के लिए कटिंग कर लेता हूँ। तो मैंने इस बॉक्स की कटिंग कर ली है और उसके बाद हमें इस स्विच और इस प्लग को इसके ऊपर लगा देना है। तो मैं जल्दी से इन दोनों को इसके ऊपर लगा देता हूँ और उसके बाद मैं इस स्विच को भी इस पर लगा देता हूँ। तो मैंने इस स्विच और इस प्लग को इसके ऊपर लगा दिया है। तो आपको भी इसी तरह से इसके ऊपर इस प्लग और इस स्विच को लगा देना है और उसके बाद मैं आपको इसकी वायरिंग करके दिखा देता हूँ। तो मैं इस स्विच के इन दोनों टर्मिनलों पर एक एक वायर को लगा देता हूँ। तो मैं इसके ऊपर जल्दी से सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो मैंने इन दोनों टर्मिनल पे एक एक वायर को लगा दिया है और उसके बाद मैं इस स्विच के एक वायर को इस प्लग पर लगा देता हूँ और मैं इसे अच्छी तरह से टाइट कर देता हूँ। तो मैंने इसे टाइट कर दिया है और उसके बाद मैंने ये वायर ले लिया है और इसे मैं इस प्लग के दूसरे वाले टर्मिनल पे लगा देता हूँ। तो मैंने इस वायर को लगा दिया है और ये हमारी इनपुट वायर है। और उसके बाद मैं इसके ऊपर फेविक्विक को भी डाल देता हूँ। तो मैं इसके ऊपर जल्दी से फेविक्विक को डाल देता हूँ और अब मैं इसे थोड़ी देर सूखने के लिए रख देता हूँ। तो ये अच्छी तरीके से सूख चुका है और उसके बाद मैं इस बॉक्स के ऊपर एक छेद कर देता हूँ। तो मैं इसके ऊपर जल्दी से छेद कर लेता हूँ और उसके बाद मैं इन वायरों को इसके अंदर से निकाल लेता हूँ। और उसके बाद मैं इसको अच्छी तरीके से टाइट कर देता हूँ। तो हमारा ये इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। और उसके बाद मैं आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखाता हूँ।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा ये इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो video को like करें, चैनल को subscribe करें।